नमस्कार, मैं हूं रेखा पाल और आप देख रहे हैं वाइब्रेंट लाइव न्यूज। देश में कोरोना महामारी की तीसरी लहर से लोगों में खौफ है। राज्यों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। नौ महीने में पहली बार संक्रमण का आंकड़ा एक लाख के आंकड़े को पार कर गया। 24 घंटे में संक्रमण के एक लाख सोलह हजार नौ सौ नब्बे नए मामले सामने आए हैं और इस दौरान 302 लोगों की मौत हो चुकी है। गुरुवार की तुलना में देश में 28.8 प्रतिशत ज्यादा केस मिले हैं। देश में सबसे संक्रमित राज्यों में पहला नंबर महाराष्ट्र का है। महाराष्ट्र में छत्तीस हजार दो सौ पैंसठ केस सामने आए हैं। वहीं पश्चिम बंगाल में 15,421 केस सामने आ चुके हैं। बात दिल्ली की करें तो दिल्ली में पंद्रह हजार निन्यानवे केस सामने आए हैं, तो वहीं तमिलनाडु में छह हजार नौ सौ तिरासी केस और कर्नाटक में 5031 केस सामने आ चुके हैं। भारत में कुल केस में रिपीट भारत में कुल केसों में सड़सठ दशमलव दो नौ प्रतिशत नए केस इन्हीं पांच राज्यों में से आए हैं, जबकि कुल केसों के तीस दशमलव उनसठ प्रतिशत केस सिर्फ महाराष्ट्र से मिले हैं। वहीं राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत कोरोना की चपेट में आ गए हैं। गहलोत ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी। बता दें कि गहलोत के बेटे वैभव पहले ही संक्रमित हो चुके हैं। राज्य में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने लॉकडाउन लगाने से साफ इनकार कर दिया है। बात महाराष्ट्र की करेंगे। महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल के चार स्टाफ कोरोना से संक्रमित हैं। गृह मंत्री कार्यालय के मुताबिक मंत्री के आवास पर रहने वाले सभी लोगों के सैंपल टेस्ट किए गए, जिसके बाद ये जानकारी सामने आई। कोरोना लगातार कहर बरपा रहा है। अब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। उन्होंने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। वहीं तीन दिन में चंडीगढ़ पीजीआई के एक सौ छियानवे डॉक्टर, हेल्थ वर्कर और अन्य कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें सत्यासी डॉक्टर और 109 दूसरे स्टाफ मेंबर हैं। बात पश्चिम बंगाल की करेंगे। पश्चिम बंगाल में बढ़ते कोरोना मामलों के चलते राज्य की सीएम ममता बनर्जी पीएम मोदी के साथ वर्चुअल मीटिंग करेंगी। सीएम ममता बनर्जी ने खुद इस मीटिंग के बारे में जानकारी दी। वहीं राज्य में आने जाने वालों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं देश में पहला ऐसा मामला सामने आया जिसे हर कोई देखकर दंग रह गया। मामला पंजाब के अमृतसर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का है, जहां गुरुवार को इटली से पहुंची एक चार्टर्ड फ्लाइट why you six six one में 125 यात्री कोरोना संक्रमित मिले। फ्लाइट में कुल एक पैसेंजर सवार थे। सभी कोरोना से संक्रमितों को उनके संबंधित जिलों में क्वारंटाइन कर दिया गया है। बता दें कि यह पहली बार है जब किसी एक फ्लाइट में इतनी ज्यादा संख्या में कोरोना संक्रमित मिले हैं। तो हमने आपको बताई कोरोना के रफ्तार से जुड़ी बड़ी खबरें। हमने आपको दिखाया कि किस तरह कोरोना के चपेट में आम लोगों से लेकर खास शख्सियतें भी आ रही हैं। इसलिए वाइब्रेंट लाइव न्यूज भी आपसे अपील करता है कि मास्क पहने और सरकार की गाइडलाइंस का पालन करें। साथ ही देश विदेश से जुड़ी बड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहिए वाइब्रेंट लाइव न्यूज, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।